चार्खन प्रदेश चार्खन प्रदेश होल जीवन को इन्हों ने समाजिक सेवा में ही समरफित किया था और अभी वो 83 वर्ष के उमर के हैं और इन्हों ने जब लोगों का नेत्रितों करना या उसका हक दिलाने के रिए जो मनाधिकर के तहाथ या समाजिक कट करता के तहाथ उनको हक अधिकर जो दिला रहे थे लेकिन इनको जो है जूटे साजिस लगा के बिना सबूत इखाटरा किये एन आए मने केंद्री जांच ब्योरो या केंद्री जांच एजनसी ने इनको बीते नो तारिक को राची स्तित आवाज से उनको गिरिपतार किया और इन्हों ने गिरिपतार किया गया है और हम लोग उसका समर्थन में बारत सरकर से हम सांती पूर्वक अंदलन करते हुए हम बारत सरकर को आवगाज करते हैं कि ये हमारे जो उमर्दाराज कर्च करता जो फादर इस्टेंग स्वामी है इनको रिहा किया जाए इन्ही मकसद के साथ हमारे पूरे जारकन परदेशना इस तरह का रेली निकल रहे है मौन चिलूस इसलिए लिट्टी पड़ा परखांड के तहत हम लोग भी आज इतने सारी बुद्धी जुवी बांच के बैक्ति हम लोग उपस्तित हैं और सरकर से मांग करते हैं कि इनको जो है बिना देरी कि इनको रिहा किया जाए हमारे अराब के बीच में जो बुजूर्ग बैक्ति जो हमारे फादर इस्टन स्वामी आपके बीच में गरीबों के बीच में संगर्ज किया संगर्ज करते आये हैं आपका दुख दर्द में आपका हक अधिकर देने के लिए आपके साथ लाहाई किये और लाहाई हम लोग आप याद करते रहेंगे हम लोग कभी भूलेंगे नहीं और इनको कि किसी को इनका कार्ज इनका कार्ज सेली को हो सकता है अच्छे नहीं लगे और इनको जो है गलत जूट साबूत इकाठा करके इनको बीटे नातरिक को केंडरी जाज एजनसी ने गरिपतार किया है क्या जल जंगल जबीन के लिए कोई आवाज उठाएगा तो उसको भी जेल करेगा क्या गरीव गुर्बा के होक में लडाय करेगा उसको गरिपतार करेगा ये भारत का समीधान कभी नहीं काता है ये भारत का समीधान आप सभी सोतंत्रे हैं बोलने का, कर्च करने का, हसने का और काम करने का, बिराद करने का अदिकार आपके साथ है जो मौलिक अदिकार है लेकिन आज किसी को अच्छे काम के बदले इनको जो है अरेस्ट किया इसका एक ही मकसद है उनका एक ही मकसद है कि हमारे जो हमारे देश में या हमारे राज में जो गरीब गुर्वा जो पिछडे जो दबे हुए बेक्ती का कोई सिवा करता है या उसको कोई अधिकार दिलाता है तो पहले इसको छेल में धुका दो ये सरा सरा नियाई है तो आप सभी जागरित हैं आप समाझ सकते हैं समाझते हैं लड़ाई यहां तक नहीं लड़ाई दिली तक करेंगे जब तक हमारे फादर स्टेंड स्वामी को रिहा नहीं करता हम कभी चुप महीं रहेंगे तो भईयो और बेनो ये एक जुटता हम साथ में रहेंगे साथ में रहेंगे और हमें जरूर सपलता मिलेगी और आज जो है हम लोग ये मेमरंदम ये हमारी मांग है उसको रिहा करने के लिए हम भारत सरकार को हम मेमरंडम दे रहे हैं कि हम बंग करते हैं कि ये जूटा इल्जाम लगा कि जो हमारे फादर को अपने ग्रिप्तार किया उनको बेईज़त उनको बिना सर्फ रिहा करें अनिया था हम लोग आगे भी लगाइख करते रहेंगे इससे उगर लगाइख करेंगी तो आज जो है हमारी जो मांग पात्र है जो मेमरंडम है आप सभी ने इसमें दसकत किया है अपना हस्तक्चर किया है ये मांग पात्र हम प्रक्रांद विकास पलदरी लिटीपडा से हम जो है शुपुर करते हैं और यह हमारे भारस सरकर को बेञेंगे कि आप लिटी पड़ा में भी या पाकुर जिला के ताद लिटी पड़ा में भी फादर स्टेन स्वामी के समर्थन में बहुत सारे लोगों ने मांग किया है इस पर विचार किया जाए इस संदर में निम्न कित बिंदों की और हम आपका ध्यान अक्रिस्ट करना चाहते हैं एक नमबर पादर स्टेन स्वामी ने हमेशा गरीबों पिछडों एवंग दलिदों के सोसन के विरोथ मना अधिकार एवंग समाजी कर्श करता के रूप में हमें हमेशा आवाज बुलन कर करने का कर्श किया है दो नमबर में उन्होंने आदिवस्यों की जल जंगल जमीन की रक्षा हितु आदिवस्यों के साथ मिलकर संगस करने का कर्श किया है तिसरा में है आदिवस्यों को उनकी जमीन से विश्टापीत किये जाने विरोथ सारकार एवंग पंजीपत्यों के ख खिलाब हमेशा आवाज उठाने का कार्च किया है चार नंबर में है फादर एस्टेंट स्वामी एक 83 वर्स ये बुजूर्ग है जो बर्तमान में कई बीमारियों से ग्राशित भी है ऐसी इस्टिति में साथ ही COVID-19 के संक्रमन काल में उनको ग्रिपतार का राज से बाहर ले जाकर कैद करना मनाता के खिलाब है अच्वा में है उनके खिलाब बिना किसी सबूत के साजिस के ताहद जुठे केस में फसा कर रात के समाई NIA के द्वारा ग्रिपतार के अजनक केंद सरकार की आदिवासी एवंग दलित बिरोधी मंगसा को दर्साता है अता हम लिट्टी पड़ा के आदिवासी बुद्धी जिवी मंच उप्युक्त बिन्दों के अलोग में सरकार से निम्नांकित मंग करते हैं पहला तिरासी वर्शी बुजूग फदर इस्टेन स्वामी को पूरे समान के साथ आविलम रिह कराया जाए दूसरा उनके खिलाप लगाये गए सभी जुठे केस को आविलम वपस कराया जाए तिसरा आदिवासी गरीब पिछले वंग दलितों के हक के लिए आवाज उठाने वाले के खिलाप दामनातमा करवाई बंद कराई जाए साथ धन्यवाद साथ प्राइब बंद कराया जाए